हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? और यस, जय सिया राम, जय सिया राम, जय हनुमान। तो आज आ, आप सभी को पता है कि आज दशहरा है और रावण का वध होगा। साथ में कुछ और भी साथ में जुड़े होते हैं इनके असिस्टेंट मेघनाथ और कुंभकर्ण। तो हमारा जो सबसे बड़ा रावण था वो था कोरोना, जिसका वध हम ऑलमोस्ट कर चुके हैं, लेकिन उसके साथ जुड़े हुए छोटे मोटे रावण स्वाइन फ्लू और डेंगू अभी भी घूम रहे हैं। इनका वध करना भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है कि ज़िंदगी में हमारे तीस मिनट ऐसे होते हैं जो हमारी पूरी ज़िंदगी बदल देते हैं, पूरी ज़िंदगी बर्बाद भी कर सकते हैं, पूरी ज़िंदगी आबाद भी कर सकते हैं। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा, देखना दोस्तों कि ऐसे कौन से चमत्कारिक तीस मिनट हैं। आ, इसका एग्जाम्पल मैं क्या दूं, मेरे पास अभी एक पेशेंट आए तो वजन बढ़ा हुआ था, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ था, शुगर बॉर्डर लाइन थी, बीपी था, सब कुछ था। और आ, मैंने उनसे पूछा कि आप क्या करते हो, तो उन्होंने बोला जी जॉब करता हूँ। तो मैंने कहा आप क्या कोई, तो बड़े थके थके से थे। मैंने कहा आप क्या सुबह उठ के कुछ वॉक वगैरह नहीं करते क्या? तो बोलते हैं जी टाइम ही कहाँ है, साढ़े छः बजे घर से निकलना होता है, और सॉरी साढ़े छः बजे सुबह उठना होता है और आठ बजे घर से निकलना होता है और शाम को आता हूँ सात आठ बज जाते हैं, फिर हिम्मत ही नहीं होती। और ये कहानी खाली एक शख्स की नहीं है, ये कहानी बहुत सारी दुनिया की यही कहानी है, चलती आ रही है, यही कहानी है। और मैंने उनसे सिर्फ एक ही बात बोली, मैंने कहा एक बात सुनो, आप साढ़े छः बजे उठते हो, क्या आप छः बजे नहीं उठ सकते क्या? कहते सर आ, क्यों? मैंने कहा ये जो आधा घंटा है ना, सिर्फ आधा घंटा, मेरे कहने से ये आधा घंटा सुबह आप वॉक शुरू करके देख लो, आपकी ज़िंदगी में अगर चमत्कार ना हो जाए तो बताना। मैंने कहा सिर्फ आधा घंटा। रात को आप कितने बजे सोते हो? साढ़े ग्यारह। आप ग्यारह बजे सो जाओ, सिंपल सा फंडा। बड़े बुजुर्ग के बोल गए हैं जल्दी उठो जल्दी सो, ठीक है, early to go and early to rise, be a wise. ये ऐसे ही नहीं बोल गए थे हमारे बूढ़े बुजुर्ग। मैं एक बात बताऊं, वॉक आप मॉर्निंग में भी कर सकते हो, इवनिंग में भी कर सकते हो, ठीक है, जिसको जब टाइम मिले करो। लेकिन मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है और मैंने जितनी भी रिसर्च करी है उसमें मॉर्निंग वॉक से जो फिटनेस पूरे दिन रहती है, जो आपकी एनर्जी लेवल जो बढ़ा हुआ रहता है वो इवनिंग वॉक से उतना नहीं हो पाता जितना मॉर्निंग वॉक से है। और मॉर्निंग वॉक में सुबह फ्रेश होता है, आपकी पॉल्यूशन सबसे कम होता है और चारों तरफ नेचर भी बहुत शांत होती है, टेम्परेचर भी ठीक ठाक होता है। हालांकि अब सर्दियों में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है उन लोगों को जिनको ठंड से थोड़ी ज़्यादा ही प्रॉब्लम है। लेकिन मेरे कहने का मतलब क्या था कि हम सिर्फ सिर्फ आधा घंटा भी अगर अपने आप को रोज दे दें तो भाई साहब आपकी ज़िंदगी में चमत्कार हो सकता है। ये जो अर्ली मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग की वॉक आप आधा घंटा करोगे, मैं सच बता रहा हूँ, आपकी 50 परसेंट से ज़्यादा बीमारियाँ अपने आप ठीक हो जाएंगी। आपकी शुगर कंट्रोल हो जाएगी, आपका बीपी कम, देखो वेट कम हो गया दो चार किलो, ब्लड सर्कुलेशन नॉर्मल हो जाएगा, तो आधी बीमारियां अपने आप ठीक हो जाती है। लेकिन आप करना नहीं चाहते या फिर आपको पता नहीं है। सबसे बड़ा ज़िंदगी में है टाइम मैनेजमेंट। हम लोग टाइम मैनेजमेंट ठीक से नहीं कर पाते हैं। सारी दुनिया इसी बात पर रोती है कि टाइम कहाँ है, टाइम कहाँ है, टाइम कहाँ है। सर मेरे से तो पूछो, मेरे पास कहाँ से टाइम आता है। मैं सुबह आके यहाँ वीडियो भी बनाता हूँ, डालता भी हूँ, अपलोड भी करता हूँ, पेशेंट भी देखता हूँ, हॉस्पिटल भी जाता हूँ, लेकिन सिर्फ आधा घंटा सुबह जल्दी उठना पड़ता है, सिर्फ आधा घंटा। तो शाहरुख खान की पिक्चर का डायलॉग था वो सत्तर मिनट चक दे इंडिया का, तो मैं बोलता हूँ वो तीस मिनट, सिर्फ तीस मिनट अपनी बॉडी को दे दो भाई, फिर देख तेरे अंदर क्या क्या नए नए चेंजेस आते हैं। अब करके तो देखो यार, देखो शुरू में प्रॉब्लम होती है क्योंकि आदत नहीं है सुबह उठने की जल्दी। शुरू में प्रॉब्लम होगी आपको दो तीन तीन दिन चार दिन, पांचवें दिन जाके आप रियलाइज करोगे यार मैंने ज़िंदगी में क्या मिस कर दिया, मैंने बहुत कुछ मिस कर दिया। आज मैं कुछ और तरीके बताता हूँ आपको, ठीक है। आज जब मैं आज, आज अपना एग्जांपल देता हूँ कि मैं रात को बहुत लेट आया था कहीं फंक्शन में से, तो सुबह टाइम पे उठ नहीं पाया। वैसे तो हम बोलते हैं कि हफ्ते में पाँच दिन भी वॉक कर लो तो बहुत है, तो मैंने कहा कोई बात नहीं। अब मैंने क्या किया, जब मैं क्लिनिक पे आना था तो मैंने अपनी गाड़ी कम से कम डेढ़ किलोमीटर दूर पार्क करी एक जगह पे, सेफ जगह पे, <laughs> और वहां से मैं पैदल चल के आया, जबकि मेरे हाथ में दो बैग भी थे। चाहता तो मैं रिक्शा कर सकता था, लेकिन नहीं, मुझे उस मॉर्निंग की वॉक जो मैंने मिस करी थी मुझे वो कंपनसेट करनी थी, इसलिए मैं पैदल चल के आया। तो ये चीज़ आप भी सोच लो। और क्या मैं आपको अब थोड़ा बहुत स्लिम ट्रिम नहीं लग रहा हूँ, लग रहा हूँ ना, तो खुद को भी अच्छा लगता है इंसान को, आपके फेस पे एक रौनक आ जाती है, ग्लो आ जाता है, आपकी बीमारियां कम होनी शुरू हो जाती हैं, डॉक्टर के पास जाना कम हो जाएगा। मेरे ऐसों का तो नुकसान है भाई, मेरे ऐसों का तो नुकसान है। अगर आप वॉक शुरू कर दोगे तो बीमारियां कम होंगी, तो डॉक्टर पे कम जाओगे, बाबाओं पे तो पता नहीं आप जाओगे नहीं जाओगे, लेकिन हाँ डॉक्टर पे कम जाओगे। हम लोग चोर डाकू हैं तो डाकुओं से दूर रहना तो भाई कहते हैं eat an apple a day keep the doctor away. तो एप्पल के साथ साथ अगर तीस मिनट की वॉक भी कर लेंगे तो भाई सच्ची बता रही हूँ जिंदगी सुखी हो जाएगी। आप करके देख लो, मेरे कहने से सिर्फ आधा घंटा वॉक शुरू कर दो सुबह, ठीक है। और वॉक करने से पहले सुबह स्ट्रेचिंग पहले करा करो, उठते ये नहीं भग लिए, ठीक है? क्योंकि ये भी देखा गया सडन कई लोगों को स्ट्रोक हो जाता है, उठे और कोई क्लॉट हो गया या चक्कर आ गए, गिर गए। तो पहले बेड पे ही जब बैठे हैं, जो बुज़ुर्ग लोग हैं, थोड़ी एक्सरसाइज करें पैरों की, ठीक है? फिर उठें, फिर थोड़ी स्ट्रेचिंग स्ट्रेचिंग करें, बाजू बाजू हिलाएँ, टांगे वांगे हिलाएँ तो पाँच सात दस मिनट वार्मिंग करें, उसके बाद वॉक शुरू करें। और वॉक को धीरे धीरे बढ़ाना चाहिए। आज आपने दस मिनट कर ली, फिर आप बीस मिनट कर लो, फिर तीस मिनट। और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको तीस मिनट एक ही साथ करनी है। आप दस दस मिनट के तीन राउंड दो दो मिनट के रेस्ट के साथ ले सकते दस मिनट वॉक करी, दो मिनट रुके। दस मिनट वॉक करी, दो मिनट रुके। दस मिनट वॉक करी, दो मिनट रुके। ऐसे भी कर सकते हो। तो अपने अपने स्टेमिना और स्टेमिना धीरे धीरे बढ़ता जाता है। आपकी बॉडी आपको और आ, इससे मतलब ये आपकी कितनी बीमारियों में हेल्प करेगी, आपके मेंटली आपको न्यूरोलॉजिकल जो जो आपकी सोच है, जो डिप्रेशन है, जो थकान है, जो एंजाइटी है, उसको भी कम करेगी, आपकी तोंद को अंदर कम करेगी, आपकी कोलेस्ट्रॉल को कम करेगी, शुगर, बीपी, हार्ट प्रॉब्लम, तो सबका एक ही इलाज है, डाइट, एक्सरसाइज, स्ट्रेस मैनेजमेंट, बस। डाइट। और हम लोग इस पर ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि हमारे पास सबसे बड़ा टाइम, सबके पास सबका एक ही काम होता है, टाइम कहाँ है, टाइम नहीं मिलता, टाइम कहाँ है, टाइम नहीं मिलता। सर जहाँ पे जाना होता है वहाँ सब टाइम निकाल लेता है इंसान, अपनी ऐश के लिए उसके पास टाइम निकल जाता है। आप में से कितने लोग हैं जो संडे को सुबह उठ के वॉक करने जाते हैं, मुझे बताओ। होंगे जरूर जो संडे में जो बहुत फिटनेस फ्रीक है वो तो संडे को पूरा यूटिलाइज करते हैं, उस दिन स्विमिंग भी करते हैं, बैडमिंटन भी खेलते हैं, सब कुछ करते हैं। लेकिन ज़्यादातर जनता सुबह लेट उठती है, बढ़िया सा नाश्ता रात को ही फिक्स हो जाता है कि कल सवेरे छोले भटूरे खाने हैं या कचौड़ी खानी है, या वहाँ से मंगा लेंगे, स्विगी से मंगा लेंगे, जोमेटो से मंगा लेंगे। सबसे बड़ा तो आजकल बीमारियों की जड़ स्विगी जोमेटो जो ये जो डिलीवरी ऐप है ये हो गए, क्योंकि लोग बच्चे आधी आधी रात को खाना मंगाते हैं, तो इतनी लेट स्नैकिंग करोगे तो फिर यही होगा भाई, बीमारी ही जड़नी है। तो ये छोटा सा टॉपिक था कि वो तीस मिनट, तो इस तीस मिनट में आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। और बहाने ढूंढिएगा चलने के, है ना। ज़रूरी नहीं है कि आप रिक्शा करें थोड़े से डिस्टेंस के लिए, ज़रूरी नहीं है कि आप हर जगह पे रिक्शा पे जाएं या गाड़ी पे जाएं, पैदल चलना सीख लो। जितना चलोगे उतनी ज़िंदगी, मुझे लगता है कि आपके एक कदम के साथ एक सेकंड की ज़िंदगी जुड़ी होती है। आप दस कदम चलोगे, दस सेकंड आपकी ज़िंदगी बढ़ जाएगी। तो ये फार्मूला देख, ये DR NAVNEET KALRA का फार्मूला है। तो अब सोच ले तुझे कितने कदम रोज चलने हैं। दस हज़ार कदम चलेगा, दस हज़ार सेकंड तेरी ज़िंदगी बढ़ सकती है। ठीक है, तो बोलेगा तो अपन चलने का इधर। और आज दशहरा है, जाइए और आराम से देखिए, सेफ रहिए और मास्क लगा के भीड़ भाड़ में थोड़ा सा रहिएगा, क्योंकि अब ये तो कहना ही पड़ता है। <laughs> चलो चलता हूँ, और चलते चलते इतना ही बोलूँगा, क्या एक रास्ता है ज़िंदगी जो थम गए वो कुछ नहीं, ये कदम किसी निशान पे जो जम गए वो कुछ नहीं, एक रास्ता है ज़िंदगी जो थम गए, जो थम गए वो घर गए। तो हार्ड वर्क करो और हेल्थ सबसे पहले है, हेल्थ है तो वेल्थ है। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA।